Hey guys, welcome back to the brand new video on this channel, this is Rahul Sharma and you're watching Gaming the Awesome YouTube channel So guys, जैसे कि हमने 5.56C gun का comparison कर रहा था, recoil control का, global PUBG and Chinese PUBG में So, आज मैं आपके लिए लेके आगया हूँ 7.62 की guns का recoil, जिसमें guns रहीं guys, अपनी M762 वेरल जो ओलते हैं And साथ में AKM Ray and Groza, इनमें चेक करने वाले iron side, red dot पे and साथ में उसके बाद हम चेक करने वाले 3X So guys, start करते हैं भी global version से start करेंगे and अभी देखते हैं कैसा recoil रहता है, so photovert से video को like कर दो And guys, अभी target दाये तो आपको 30 meter जैसे यहां पे चेक कर रहा हूँ, उसके बाद 60 meter and after that 100 meter पे try करेंगे So recoil आप देख सकते हो, barrel का red dot पे, so इतना अच्छा recoil control हो पाता है But जैसे हम मतलब 60 meters range में इसको control करने के try करते हैं, थोड़ा सा मतलब अपने लिए hard होया आता है So 100 meter पे हम crouch करेंगे, so यह ऐसा कुछ recoil रहता है अपना barrel का जो अपनी global PUBG है, उसमें after that हम try करते हैं अब Chinese PUBG में So Chinese PUBG में देखता हूँ guys कि कितना difference आता है recoil control में and कैसे guns यहाँ पे behave करते हैं, so guys यहाँ पे अभी compensator ले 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 लेते हैं क्योंकि उस gun पे compensator लगा था, so compensator के बादे हैं कि कैसा मतलब recoil रहता है fully attached gun का barrel का, so try करते हैं यहाँ पे and if you can see okay red dot लगा ले तो मैं red dot पे try कर रहे है So red dot पे try करते हैं and red dot पे मैं थोड़ा से माल देख पा रहा हूँ कि right left guns थोड़ी ज्यादा हो रही है यह वेरिल बाकी तो सब कुस ठीक है मतलब horizontal recoil थोड़ा से मुझे थोड़ा से ज्यादा लग रहा है मतलब negligible तो नहीं बोल सकता बट स्टिल थोड़ा से है, थोड़ा से red dot मतलब ज्यादा गन इदर उदर मतलब अगर हम अपनी भासां बोले सो नाच रहे है गन थोड़ी सी जादा सो इतना भी डिफ्रेंस नहीं है अभी ट्राइ करते हैं गाईज नेक्स बैपन आता है अपना a.k.m. so a.k.m. red dot अभी ट्राइ करते हैं so a.k.m. red dot वैसे same ranges पे करें सब्सक्राइब करते हैं अभी ट्राइ करते हैं जो चाइनीज पबजी रहता है अपना इसमें चाइनीज पबजी मुझे एक चीज लिखते है गेम थोड़ी सी जादा स्मूध होती है तो रिक्वाइल का सीन रहता है वो फोन्स पे भी टिमेंट करता है अगर मैं आइफोन में ये रिक्वाइल करता हूँ तो थोड़ा सा मतलब और डिफरेंट सा फील आएगा क्योंकि ग्लोबल पजी में अपनी बैरल वगेरा थोड़ी सी लैग्स ही करती है मैं जितना में देख पाता हूँ और आइफोन में वो ऐसा कोई सीन नहीं रहता है उसवर कॉंसरेंट 60 fps आता है तो यही मेकनिजम हमने देखा था बट गलोबल पजी में अपना गया था 5.56 में वहाँ ज्यादा में रहता है आपको में पहले सो 50 मेंटर 50 मेंटर पर बैरिल 3X ऐसे चलती है सो रिक्वाइल हम सभाल जकते हैं 3X पर बैरिल का सो कोई जादा डिफरेंस नहीं है और 100 मेंटर पर क्राउच करके अगर ट्राई करें सो कुछ ऐसा रिक्वाइल रहता है सो बहुत बाता मतलब शेक कर रहे हैं राइट लेफ्ट भी काफी जादा हो रहे है वर्टिकल और हॉरिक्वाइल रिक्वाइल कर बाना बहुत मुश्किल रहता है 3X से 100 मेंटर तक की रेंज जे लिए अगर हम बात करें इसकी सो इसमें ट्राई करते हैं सेम लग रहे है मुझे को जादा डिफ्रेंज ने राइट लेफ्ट भी सेम ही हो रहा है सो और जूंटले और वर्टिकली सेम ही फिलिंग अरे है बट इस टाइम सो 100 मेंटर पे कुछ थोड़ा सा जादा फिल हुआ तो थोड़ा सो जादा feel है मतलब इसमें भी still but 100 meter पर मैंने देखा कि थोड़ा सो जादा recoil कर रही है so after that अभी क्या करते है iron side से भी एक बार बनिल करके देख लेते है so iron side अभी try करते है अपने पास दो guns है AKM and Varel Inn की iron side पर try करेंगे so सबसे बहले AKM की iron side पर try करते है कि AKM iron side पर कितना difference आता है मतलब ग्लोबल वबजी में and Chinese वबजी में so global वबजी में यह कुछ recoil रहते है आपको पाता है guys की iron side ना बहुत अच्छे से चलती है अगर जिस बंदे को iron side चलाने आती है आप बहुत अच्छे से down कर सकता है players को but spotting level थोड़ा से मतलब कम हो जाता है अगर iron side में अगर बंद आपको एक बर गायब होगा आपकी iron side से so बहुत दिक्कत आने वाली है ऐसे को चलती है अपने global में iron side AKM की so काफी अच्छे से recoil handle कर पा रहा हूँ and उसके बाद देखते है guys अभी Chinese PUBG में कैसा रहता है AKM का recoil iron side पर so AKM पर सुच करते है and अभी देखता हूँ मैं red dot harta case में कैसे चलती है so this is the recoil अभी 25 मेंटर पर थोड़ा सा मतलब राइट लाइफ आख देख सकते हो कि horizontally थोड़ा सा recoil जादा करा गुया चाइनीज PUBG में as compared to the global PUBG and वही डिफरेंस क्रियेट करते है guys horizontal अगर recoil का हम control कर पाते है so अपन की bullets मतलब अच्छे से hit करेंगे अगर चाइनीज PUBG में जैसे हम recoil control कर पा रहा है horizontally so उसके बाद क्या सीन रहता है अभी बैरल का दिखा रहा हो आपको है so उसके बाद क्या सीन रहता है यहां पर कि global PUBG हम बहुत अच्छे से कर पाएंगे so 60 मेंटर पर ट्राई करते है बैरल का so बैरल का recoil कुछ ऐसा रहता है अपने global PUBG में एक तो गाई so 30 मेंटर्स पर 30 मेंटर्स पर कुछ मतलब देखो horizontally left गई मेरी गन थोड़ी सी but still मैंने control कर ली अभी right-left कही सीन है गाई mainly बताऊं so right-left कही सीन है कुछ गंस में कुछ अलग मेकनिजम अलग मेटा है बट जितने में नॉर्मल गंस है अबरेज अगर लेकर चलें सो मोस्ट अब दे गंस में होरिजन्टली तो कोई जाला फर्क नहीं आता वट फरक आता है अपना इसको ग्राउज कर करते हैं फरक आता है अपना right-left में होरिजन्टर रिकोईल में सो वही सीन है बट इसमें अगर मैं 100 मेटर भी करा यह इस प्रेज सो मुझे थोड़ा सा वैटरी फिलिंग आया ग्लोबल पबजी से सो यह भी कागी कोई चेंज आता है अपना मना कैसे कर रहे हो तों अब ही बात करते हैं ग्रॉजा को लेके सो ग्रॉजा का रिकोईल अभी देखा जाएगा क्यूंकि मैंने देखा कि चाइनिस प्रेज चलाते हैं सो उनकी बुलिट सुने अच्छा सीट नहीं होती सो एक मने बुड़ डाला था यहां पे स्वान का था वो फोरेम स्वान का उसने ग्रॉजा जलाई थी नहीं चले थी बंदे से डंग से बंदे को डाउन कर दिया वट काफी टाइम लोग बोल रहे थी कि बाई ग्रॉजा मतल इतनी विकार चला रहे हैं से तो अच्छी हम जल सुरुकी 10-15 गोली बहुत अच्छे जो निकलेगी और आफ्र देट यह नाचलना लिख पड़ती है तो इसमें मुझे थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है कि यह प्रॉब्लम होती है तो प्लेयर्स को भी यह दिक्कत आता रहता होगा मतलों वहां पे जब वो खेलते हैं तो अप अब दक्राइब हो सेम से सीन कोई जाद डिफ्रेंस नहीं है अपनी ग्रॉजा उनकी ग्रॉजा में अब आज का मैं थोड़ा से लग रहा है कि इसमें थोड़ी से अवाज सप्रेस दें उसमें तो इसमें कुछ सीन लग रहा है विड़ ऐसे नहीं अभी ये 3x पर ट्राइक करते हैं 3x पर कैसे ज जल रही है 25 में तो गाइस हरी कुछ ला लेता भी 50 में चेक करते है 50 में क्या सीन रहता है सब्सक्राइब करते हैं उसके बाद इसका रिक्वाइल राइट लेफ्ट होना बहुत ज्यादा हो जाता है एंड ये तो गैज कंट्रोल नहीं हो बाएगा है यहां पर इतनी दूर तक बट अभी देखते हैं चाइनीज पबजी में क्या सीन रहता है 3x के साथ ग्रॉजा का सब्सक्राइब करते हैं 25, 30, 25, 25 में पर ट्राइब करते हैं यहां पर मुझे थोड़ा सा जादा लगा रिक्वाइल 3x पर मेरी गन मतला उचल गी थी उपर जैसे सेम सिंस्टिमेटर में ट्राइब कर रहा हूं अफर देट 50 में पर लग बग तेम ही है और 100 में पर इसमें मुझे कुच माँदा सा अच्छा लगा रहा है और 100-500 में थोड़ा सा मतलई यहह और रिकौइल गैरॉज के पे सो रे आरिन साई में गारी एग भी अगन में दिक्कर वाले में थे स्टाइब कह्ते हैं मतलब दार्क हाहि थे यहां पर सब्सक्राइब को डार Maximum बोगत एक पे ससकता है और ज्यादा एह्ट Ilavid भी लख रही है तो यह मझे समय आ रहा है क्या सीन है अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो फटाव इट से यार लाइक कर दना और कॉमेंट कर दना सब्सक्राइब कर दना अगर आपको कॉंटेंट अच्छा लगता है आप और ऐसे कमपेरिसन देखना चाहते हो ओगे इस वे समय पीस आट बावाई टिक केर